Hey, hello and what is up traders? Welcome back to another video. Welcome to Finostat Stocks Trader YouTube channel. तो गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं ऐसे पांच intraday stocks के बारे में जो कल आप ट्रेड कर सकते हैं मार्केट में। तो उससे पहले एक अपडेट जो मैं नुवोको का जो ये लिस्टिंग हुआ आज, उसका मैं वीडियो ऑलरेडी सुबह को डाल दिया था, तो वो वीडियो भी आप चेक कर सकते हो। मैं आपको फिर भी उसका चार्ट्स अभी बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले गाइस हम लोग अभी बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में। देखिए मार्केट कहीं ना कहीं सेल ऑन राइस की मार्केट होती जा रही है। तो जितना भी अगर आप देखेंगे तो स्पाइक आ रहा है, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। तो अभी ये जो अब मैंने कल के वीडियो में क्लियरली बता दिया था कमेंट पे, अगर कल का वीडियो अगर आप लोगों ने देखा है नुवोको का मेरा, तो आप लोग कमेंट पे जरूर बताइए कि मैंने बताया था कि नहीं बताया था कि आईपीओ मार्केट में करेक्शन आएगी या ये प्रबल दावेदार बनेगा। बताइए आप कमेंट पे, मैंने कल बताया कि नहीं बताया। आईपीओ मार्केट में देखिए करेक्शन आई एंड ये लिस्ट कहाँ हुआ, मेरे लेवल से पंद्रह रुपये ऊपर, चार सौ सत्तर का मैंने लेवल दिया था इसका नुवोको का, उसके ऊपर लिस्ट वन कहीं ना कहीं उसके बाद बाइंग आई, बहुत अच्छी बाइंग I and यहाँ पर कंसोलिडेशन। तो मतलब क्या अभी आपका फाइव सेवेंटी का आईपीओ इशू हो रहा है, आप किस लिए आईपीओ में पैसा लगाएंगे फिर ऐसा लॉस करने के लिए? तो देख के आपको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ये जो अनाप शनाप आईपीओस आ रहे हैं मार्केट में, इनसे बच के रहिए। प्रॉपर फंडामेंटल एनालिसिस करके ही आप आईपीओ में पैसा लगाइए। मैंने आई बटन वीडियो डाल दिया, इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि इस बारे में हम लोग मैं ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं, तो आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं ऐसे पांच intraday stocks के बारे में जो कल आप ट्रेड कर सकते हो। तो पहले निफ्टी का देख लेते हैं। निफ्टी ने आज आ, लो बनाया सोलह सौ सॉरी सोलह हज़ार तीन सौ पचानवे का। उसके बाद देखिए एक बहुत अच्छा एक शार्प रिकवरी एंड कहीं ना कहीं ये मार्केट जो मेरे को दिख रहा है ये सेल ऑन राइस का मार्केट है। तो जो भी स्टॉक स्पेसिफिक स्पाइक्स आ रहे हैं वो सारे सेल ऑन राइस हो रहे हैं except the bank Nifty. Bank Nifty consolidate कर रहा है, यहाँ से ब्रेकआउट बैंक निफ्टी दे सकती है। तो आपको जो फर्स्ट पिक रहेगा कल के लिए, कल आपको ट्रैक करना है इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक नीचे के लेवल से बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। अगर मैं इसका आपको एक सपोर्ट दिखाऊं तो यहाँ से एक सपोर्ट की स्टोरी शुरू होती है और वो कहीं ना कहीं रिस्पेक्ट किया हुआ है एंड ऊपर के जो रेजिस्टेंस है वो इस लेवल्स पे है। आपको मैं दिखा देता हूँ, तो ऊपर के जो यहाँ पे एक इसका रेजिस्टेंस बना हुआ है, तो कहीं ना कहीं आज इसने रेजिस्टेंस तोड़ने की कोशिश की पर नहीं हो पाया, क्योंकि मार्केट्स थोड़ा बहुत वीक था, थोड़ा साइडवेज ही चला, नीचे बहुत ज़्यादा गिरा मार्केट, फिर साइडवेज। तो यहाँ से इंडसइंड बैंक एक ब्रेकआउट दिखा सकता है जो ज़्यादा सस्टेन नहीं करेगा, फिर भी एक चांस आपको लेना है। 990 के लेवल्स पे आप इंडसइंड बैंक को बाय कर लीजिए कल। 990 के लेवल्स लेवल्स नोट कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको सारा अपडेट मिल जाएगा। Telegram channel Finostat Stocks Trader नाम से डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे मैं अपडेट कर देता हूँ। तो लेवल्स आप नोट कर लीजिएगा, कल ट्रेडिंग से पहले वीडियो को रीवॉच कीजिएगा, आपको सारे लेवल्स प्रॉपरली मिल जाएंगे। प्रॉपर लेवल्स एनालिस्ट के साथ दिए जाते हैं, एनालिसिस के बिना यहाँ पे कुछ नहीं होता है। आपको proper levels, proper entry, exit, stop loss सब कुछ प्रॉपरली दी जाते हैं, उसको फॉलो करके ही आपका पैसा बनेगा। आपका ये नहीं कि मैंने आपको 990 पे लेने बोला तो आपने इसको ले लिया 980, 970 पे, ऐसा नहीं है। तो आपको 990 पे इसको लेना है। अगर 990 पे ओपन नहीं हो रहा तो ट्रेड को इग्नोर कीजिए, फोर्स ट्रेड बिल्कुल मत कीजिएगा। तो जो मैं बता रहा था 990 पे इंडसइंड बैंक को लीजिए, नीचे का जो स्टॉप लॉस आपका इसमें रहेगा वो 980 का रहेगा। 980 का स्टॉप लॉस से आप 990 में बाइंग कीजिए इंडसइंड बैंक में। ऊपर के levels 1000 will be my first psychological target for IndusInd. कल अगर मार्केट का मूड माहौल अच्छा रहा तो आप बाइंग के साइड इसको देख सकते हैं। बाकी जो मेरा स्टॉक्स उसमें सेलिंग स्टॉक्स भी जो मैं बताऊंगा, वीडियो में बने रहिए, आपको अंत तक सब कुछ पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हंड्रेड थाउजेंड का फर्स्ट लेवल्स होंगे जो टेन रुपीज का आपका वन इस टू वन का target. Second target will be hundred and fourteen, हज़ार चौदह का इसका बहुत ही मेजर एक पॉइंट है जो जिसको कल ये टेस्ट कर सकता है। तो आपको एक सौ हज़ार चौदह पे आपको निकल जाना है गाइस, आपको ज़्यादा लालच नहीं करना है, ग्रीडी नहीं होना है अभी मार्केट में, क्योंकि मार्केट अभी सेल ऑन राइस का बनते जा रहा है, बहुत ज़्यादा हाइस पे है एंड प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, एक्सीडेंट्स हो रहा है मार्केट में भी एंड आईपीओज में भी, जैसे कार ट्रेड, नुवोको, विंडलास में हम लोगों ने देखा। तो आपको बहुत ज़्यादा कॉशियस यहाँ पे रहना, डिसिप्लिन के साथ रही है। हम लोगों का आज भी पैसा बना, हम लोगों ने शॉर्ट किया अदानी पोर्ट्स, उसमें भी पैसा बना है। हैवल्स को हम लोगों ने टॉप से सॉल्व शॉर्ट कर, कर दिया, उस लेवल से भी पैसा बना। तो डिसिप्लिन में आप रहोगे तो पैसा आपका बनेगा। तो ये मैं बता रहा था इंडसइंड के बारे में। तो आइए चलिए बात करते हैं सेकंड intraday स्टॉक जो कि ये फार्मा सेक्टर से। मैं दो फार्मा सेक्टर के स्टॉक्स आज लेके आया हूँ जिसके बारे में बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए बायोकॉन ने लास्ट ईयर के हाइस के नीचे आके भी कितना लो इसने बनाया, तो बायोकॉन कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा बियरिश होते जा रहा है। इसका एक ही स्ट्रैटेजी है सेल ऑन राइस, ये जितना बढ़े वहीं पे शॉर्ट कर दो उसको, प्रॉपर लेवल्स देख के उसको शॉर्ट करना है। तो मेरा जो कल का लेवल्स निकल के आ रहा है वो है 340 का। 340 के लेवल्स पे बायोकॉन को आपको शॉर्ट करना है, जो कि वी ऐप का पॉइंट भी ये, ये होता है वी ऐप। वी ऐप के बारे में हम लोग कभी और वीडियो बना देंगे और मैं बता दूंगा आपको ये सब stochastic R S I, V app क्या होता है, पिवट्स क्या होता है। अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट में बताइए, मैं एक वीडियो आपके लिए बना दूंगा। तो यहाँ पे जो मैं बता रहा था वी ऐप पॉइंट के सामने आपको इसको शॉर्ट करना है फोर, अ, थ्री फोर्टी के लेवल्स पे। आपको स्टॉप लॉस ज़्यादा इसमें बिल्कुल नहीं देना, इसमें आपको चार रुपए का स्टॉप लॉस लगेगा। थ्री फोर्टी फोर का स्टॉप लॉस लगाइए। आपको अगर, अ, रिस्क मैनेज करना है तो कभी स्टॉप लॉस के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए, मैं फिर से बता रहा हूँ। ऑलवेज, अ, अपना क्वांटिटी कम कीजिए, क्वांटिटी अपना कम कीजिए, उससे आपका रिस्क मैनेज होता है। कभी स्टॉप लॉस के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए कि आपने दो रुपए का स्टॉप लॉस रख दिया, वो हिट हो गया, फिर आपका तो लॉस हो गया। तो आपको यहाँ पे फोर रुपीज का स्टॉप लॉस लगाना है एंड नीचे का जो टारगेट इसका बन के आ रहा है उसका है आज का डे लो। बायोकॉन में आज का डे लो टूटना चाहिए कल, बिकॉज बहुत ही ज़्यादा खराब होते जा रहा है इसका। एंड जो न्यूज़ आ रहा है अभी बायोकॉन को लेकर वो भी कुछ अच्छा नहीं है सेंटिमेंट्स, इसलिए देखिए कितना शार्प चार सौ के लेवल से ये गिर के ऑलमोस्ट थ्री ट्वेंटी एट का, थ्री ट्वेंटी सेवन का जिसने लो बना दिया। तो इससे और नीचे आ सकता है, तीन सौ के लेवल्स भी टेस्ट कर सकता है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। इस वीडियो में जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस, सॉरी, इस स्टॉक में जो आपको बता रहा हूँ, इस पे जो नीचे के लेवल से वो थ्री ट्वेंटी थ्री के निकल के आ रहे हैं। चार रुपया का ऊपर पे स्टॉप लॉस, नीचे पे थ्री ट्वेंटी थ्री। आपका रिस्क रिवार्ड यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है। तो आपको इस स्टॉक में कल ट्रैक करना है। एंड कोई भी स्टॉक में एंट्री एग्जिट से पहले आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो, उसमें मैं लाइव अपडेट कर देता हूँ। एंड, अ, ये जस्ट एक लर्निंग पॉइंट्स है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र का हेल्प ज़रूर लें कोई भी स्टॉक बाई सेल करने से पहले। तो यहाँ पे जो स्टॉप लॉस है वो फोर, थ्री फोर्टी फोर का है, थ्री फोर्टी पे बाई कीजिए, नीचे का टारगेट थ्री ट्वेंटी थ्री या फिर थ्री ट्वेंटी फोर पे भी आप एग्जिट कर सकते हो, जो कि सेफ ट्रेडर, जो सेफ ट्रेडर है वो इस पे एग्जिट कर सकते हैं। तो आइएगा इस नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करते हैं, जो भी फार्मा सेक्टर से ही औरो फार्मा। इसके बारे में तो हर दिन एक खराब न, कोई ना कोई खराब न्यूज़ इसमें आ रहा है लगातार। ये थाउजेंड एट्टी समथिंग के लेवल से इसने गिर के आज छः सौ, साढ़े छः सौ के लेवल्स तक आ चुका है। तो सिक्स एट्टी पे इसका बंद है। अभी ये और नीचे आ सकता है। देखिए इसने अपना मेजर जो सपोर्ट लिया है वो कहीं ना कहीं आज भी रेस्पेक्ट किया उस सपोर्ट को सिक्स सेवेंटी सेवन का। आपको क्या करना है, आपको शॉर्ट करना है सिक्स सेवेंटी सेवन के नीचे। सिक्स सेवेंटी सिक्स पे इसको कल शॉर्ट कीजिए औरबिंदो फार्मा को। अगर आपका लक बहुत अच्छा हो, कल अगर मार्केट का मूड मॉल अगर बहुत ज़्यादा बियरिश रहा, आपको सिक्स फिफ्टी, सिक्स फोर्टी के लेवल्स कल ही दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आपको शॉर्ट करना है Aurobindo pharma at the levels of six seventy six. याद रखिएगा लेवल्स मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, six seventy six only today's and yesterday's low.
फ्राइडे का जो लो बनाया और आज का जो इसका लो है उसके नीचे ही आपको इसको सेल करना है, बिकॉज इसने बहुत ही एक ज़्यादा क्रूशियल सपोर्ट लिया है एंड कहीं ना कहीं एक डबल बॉटम इसमें बन रहा है। तो ध्यान रखिए डबल बॉटम के बाद स्टॉक रिवर्स हो जाता है। तो ये लेवल्स अगर ओनली कंडीशनल ये सेल कॉल है, अगर ओनली ये लेवल्स अगर ये टेस्ट किया, नीचे आया, इस ब्रेक किया, तो आपको इसको सेल करना है। तो नीचे का जो लेवल्स आएंगे वो आएंगे 665 के लेवल्स आपको देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट टारगेट जो होगा 665 एंड इसका स्टॉप लॉस आपको रखना है अराउंड 686 में, 10 रुपीज़ का स्टॉप लॉस, नीचे 665 ग्यारह रुपीज़ का आपका प्रॉफिट। उसके नीचे अगर ये आता है तो 650 इसका लेवल मान के चलिए। 650 इसका साइकोलॉजिकल सपोर्ट होगा, अगर वो, वो भी ब्रेक करता है तो बहुत ज़्यादा बेयरिश हो जाएगा ऑरो फार्मा। तो आपको ट्रैक करना है ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लेवल्स के साथ मैं एनालिसिस लेके आता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। तो आइएगा इस बात करते हैं थर्ड intraday स्टॉक के बारे में, जो कि है सॉरी फोर्थ intraday स्टॉक के बारे में, जो कि है महिंद्रा एंड महिंद्रा। देखिए ऑटो सेक्टर में अभी बहुत ज़्यादा कंपटीशन चल रहा है because of Ola electric vehicle का जो प्ले चल रहा है मार्केट में, कहीं ना कहीं मार्केट्स खुश नहीं है with the production of Hero MotoCorp, Mahindra and Mahindra. बहुत ज़्यादा ख़राब न्यूज़ मार्केट में बन के आ रही है ये सब ऑटो सेक्टर को लेके। प्लस सेमीकंडक्टर का जो चिप है वो अवेलेबल नहीं मिल रहा है आ, इन कंपनीज को, मतलब जो सप्लाई करती है वो सप्लाई नहीं कर पा रहे चिप शॉर्टेज की वजह से। तो बहुत ही ज़्यादा बियरिश मोमेंटम में बना हुआ है। एंड महिंद्रा एंड महिंद्रा ने ऊपर के लेवल तो टेस्ट किए, फिर नीचे आ गया। तो आपको क्या करना है, महिंद्रा एंड महिंद्रा में आपको 663 पे इसको सेल कर देना है कल। 663 लेवल्स याद रखिएगा, 663 पे, सॉरी 763 पे इसको कल आपको सेल करना है, 763। एंड ऊपर के जो आपको स्टॉप लॉस लगाना है सेवन एटी वन, एटी वन का, 771 का आपको स्टॉप लॉस लगाना है। सेवन, मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ, 763 में इसको सेल कीजिए, 771 का स्टॉप लॉस लगाइए। नीचे के टारगेट्स आपको जो first target 755, second target will be 748, 755 and 748 के दो टारगेट्स आपको कल देखने को मिल जाएंगे। तो ये था guys fourth intraday stock. And fifth होगा एफएमसीजी सेक्टर से, जिसपे मेरा इस पे कॉन्ट्रा कॉल रहेगा। I might be wrong, I might be correct, because इसने ट्रिपल बॉटम बनाया है, कहीं ना कहीं इसका सपोर्ट जो मेरे को दिख रहा है वो एक बॉटम सपोर्ट ये ले रहा है, उसके ऊपर ये घूम रहा है हमेशा स्टॉक। तो कल इसमें मेरा कॉन्ट्रा बेट रहेगा, इसको लीजिए आज का आ, जो सेकेंड सेशन में जो हाई बनाया आज का 838 का हाई, मतलब 839 पे आप इसको लीजिए, 830 का आप स्टॉप लॉस डालिएगा, 9 रुपए का आपका स्टॉप लॉस इसमें रहेगा। ऊपर के जो टारगेट्स बन के आ रहे हैं वो आज का डे हाई 850 के एंड ऊपर और अगर ये निकल जाता है तो 857 के लेवल्स आपको दिखा देगा। तो 850 will be my first target, 880, 858 will be my second target. 57, 58 इसमें आपको निकल जाना होगा स्टॉक से। और नीचे का जो आपको लेवल्स निकल के आ रहे हैं वो 839 पे entry and SL stop loss strictly डालिए इसको 830 पे, लेकिन मतलब डिसिप्लिन के साथ आपको इस पे काम करना है। तो ये था गाइस पांच intraday stocks. आपको और कुछ डाउट है, कुछ आपको क्वेरीज है तो कमेंट कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे मैं सारे लाइव मार्केट अपडेट्स कर देता हूँ। आज के लिए गाइस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।